Hey guys, welcome back to my channel, मैं हो सनाली और आज मैं आप सभी के लिए एक बहुत ही requested वीडियो लेके आई हूँ इस वीडियो को बनाने के लिए मेरे एक subscriber में request किया था कि इस वीडियो को बनाया जाए तो guys, आज की वीडियो है How to reduce your weight using apple cider vinegar apple cider vinegar के जरिये आप कैसे अपना weight lose कर सकते हैं ये वीडियो आज की इसी topic पर है तो चलिए आज का वीडियो staff करते हैं और सबसे पहले आपको बता देना चाहती हूँ कि आपको apple cider vinegar वो ही use करना है जिसमें mother हो mother मतलब कि जो आप apple cider vinegar खरीदेंगे उसमें आप देखेंगे सबसे नीचे में नीचे की जो parts होते हैं वहाँ पे छोटे छोटे particles आपको मिलेंगे उसको कहते है apple cider vinegar का mother तो इसको आप चेक कर लीजिए गाँ जिसमें mother है वो ही आप खरीदें वो ज़्यादा beneficial रहता है तो गाइस मैं apple cider vinegar के properties के बारे में बताने से पहले आप सब इको बताना चाहती हूँ कि मेरे चैनल प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आप सब्सक्राइब करते हैं तो मेरे ही चैनल पे आपको बहुत सारी ऐसी वीडियोस मिलते रहेंगी और bell बटन को प्रेस कर लीजिए ताक कि सबसे पहले notification आपको ही आए तो चैनल ये वीडियो को आगे बढ़ाते हैं तो guys सबसे पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ कि अगर आप सोच रहे हैं कि apple cider vinegar को पी के आप एक दमी से पतले हो जाएंगे तो फिर ऐसा कुछ नहीं है ये कोई magical drink तो है नहीं कि आपको तुरंट से पतला कर देगा या कुछ भी आप कर सकते हैं साथ में करना ही पड़ेगा आपको तो apple cider vinegar को आप कह सकते हैं ACV और इसमें आपको मिलेगा acidic acid की properties जो की आपका fat burn करने में help करता है और आपको BP, sugar, blood pressure जो भी है ये सबसे दूर रखता है ये सबको control करता है ACV आप इसको आप ले सकते है as a drink अब बात आती है कि इसको आपको लेना कैसे है कैसे drink बनाना है तो मैं आपको बता देती हूँ आपको lukewarm water लेना है एक glass उसमें आपको एक half leven लेना है उसको मिलाना है और apple cider vinegar को आपको उसमे वन टोल बाकर आपको पी जाना है और आप ये जो ड्रिंक है इसको आप सुबह पी सबते हैं उठने के बाद या फिर राप को सोने से पहले इस ड्रिंक को पीने के बाद आपको थोड़ा फुल टैप का फील होगा एपल साइड विनेगर को आपको बिल्कुल भी बिना डल्यूट किये नहीं लेना है क्योंकि इससे आपको बर्निंग प्रोब्लम हो सकती है आपके मुँ में या फिर बॉड़ी में या पेक में कहीं पे भी आपको बर्निंग प्रोब्लम हो सकती है इसलिए आपको उसको dilute करके ही लेना है और इसको आपको दिन में दिन में नहीं पूरे 24 घंटे में आपको से 30 ml ही लेना है मतलब कि 2 स्पून इससे जादा आप मत लीजिएगा वरना problem हो सकती है इसलिए मैं आपको बताना चाहूंगी कि 30 ml से जादा बिल्कुल भी आप इसको consume नहीं करिए apple cider vinegar आपको आपके hairs के लिए भी useful है आपके अगर fizzy hair है या rough hair है तो आप उसको lukewarm water में मिला के आप उसको लगा सकते है hairs में इससे आपकी जो hairs की quality है उसमें सुधार आएगा और हाँ apple cider vinegar antibacterial है तो आप इसको अपने skin पे भी लगा सकते है आप इसको lukewarm water में मिला के एक spoon जादा नहीं एक spoon ही डालेगा और उसको आपको मिला के लगाना है अपने face पे क्योंकि ये antibacterial है तो ये skin के लिए भी बहुत ही जादा useful है so guys आज के वीडियो में इतना ही apple cider vinegar के इतने सारे uses है तो आप भी इसको use करिए अच्छे से और इसका फायदा ले thank you झालेगा